जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं JBL vs RCF, मतलब दोस्तों यहाँ पे JBL और RCF के टॉप के बारे में हम कंपेयर करने वाले हैं कि दोस्तों कौन सा बेस्ट रहने वाला है आपके लिए। जो कि एक भाई ने कमेंट किया था, कमेंट आप लोग देख सकते हैं, कहा था भाई JBL SRX 835 P Vs RCF NX 985 में से कौन सा बेस्ट रहने वाला है, एक वीडियो बनाइए प्लीज़। तो दोस्तों इसीलिए दोस्तों मैं ये आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ। अगर आपके मन में भी अगर किसी प्रकार का क्वेश्चन हो तो दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं JBL vs RCF top के बारे में कि कौन सा हमारे लिए बेस्ट रहने वाला है, क्या डिटेल्स रहने वाली हैं और क्या स्पेसिफिकेशंस रहने वाली हैं, प्राइस के साथ हम आपको ये बताने वाले हैं कि दोस्तों कैसा हमारा टॉप दिखता है, कैसा बजता है, क्या क्या डिटेल्स रहने वाली हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। अगर इससे पहले हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक हमारा JBL का टॉप है और दोस्तों दूसरा हमारा RCF का टॉप है। दोस्तों आपको बता दो ये दोस्तों जो हमारे टॉप है ये दोस्तों सभी थ्री वे हैं, दोनों हमारे थ्री वे में ही आते हैं। तो दोस्तों आप लोग पहले JBL का देख सकते हैं टॉप। तो दोस्तों यहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है लो फ्रिक्वेंसी के लिए और दोस्तों दो हमारे HF लगे हुए हैं। दूसरा दोस्तों जो बीच में HF दिया गया है वह दोस्तों मिड फ्रिक्वेंसी के लिए दिया गया है और दोस्तों तीसरा ऊपर वाला दोस्तों हमारा हाई फ्रिक्वेंसी के लिए HF दिया गया है, जो कि काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का ये बजता है टॉप। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं RCF top के बारे में। तो दोस्तों RCF का टॉप आपको देखने को कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता है, जो, जो कि इस टॉप में भी आपको यहाँ पे एक स्पीकर देखने को मिल जाता है। बीच में दोस्तों हमारा बुलेट HF हो जाता है जो कि मिड फ्रिक्वेंसी के लिए दिया गया है और दोस्तों इसके ऊपर आपको हाई फ्रिक्वेंसी के लिए देखने को मिल जाता है एक HF। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये भी टॉप हमारा काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का आता है। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि हमारे लिए कौन सा बेस्ट रहने वाला है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इन दो टॉपों के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर JBL top के मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों आपको यहाँ पे SRX 835 P देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये हमारा टॉप है जो कि three way bass reflex self powered system में यह हमारा टॉप आता है, जो कि थ्री वे में ये आपका होता है। तो दोस्तों यहाँ पे RCF के टॉप के मॉडल नंबर की बात की जाए तो दोस्तों आपको NX 985 A देखने को मिल जाता है, जो कि ये भी हमारा दोस्तों प्रोफेशनल थ्री वे में एक्टिव स्पीकर आता है, जो कि काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का आता है।
और दोस्तों अगर JBL के पावर रेटिंग की बात की जाए तो दोस्तों आपको 800 वाटेज आरएमएस में देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसका जो पिक वाटेज दिया गया है वह दोस्तों 2000 वाटेज दिया गया है पिक में। और अगर RCF के पावर रेटिंग की बात की जाए तो, तो दोस्तों आपको 2100 वाटेज आरएमएस में देखने को मिल जाता है विद एम्पलीफायर के साथ, जो जो कि इसमें दोस्तों एम्पलीफायर भी इसमें अटैच की गई है शायद, जो कि 2100 वाटेज का ये हमारा आता है। और अब बात कर लेते हैं फ्रिक्वेंसी की। तो दोस्तों इसमें जो JBL के टॉप के अंदर फ्रिक्वेंसी दी गई है वो दोस्तों इकतालीस हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज दी गई है। और दोस्तों अगर RCF के बारे में बात करें तो दोस्तों इसके टॉप के अंदर आपको तीस हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी देखने को मिल जाती है, जो कि फ्रिक्वेंसी भी काफ़ी बेस्ट दी गई है। और दोस्तों अब बात कर लेते हैं स्पीकर साइज़ की। तो दोस्तों यहाँ पे जो JBL top के अंदर स्पीकर साइज़ में यूज़ किया गया है और दोस्तों पंद्रह इंच का यूज़ किया गया है। और RCF में दोस्तों उसमें में भी आपको पंद्रह इंच का स्पीकर देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों दोनों में पंद्रह पंद्रह इंच का ही स्पीकर ही यूज़ किया गया है। और चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं JBL के नेट वेट की। तो दोस्तों यहाँ पे जो JBL top का नेट वेट दिया गया है वो दोस्तों अड़तीस पॉइंट छः किलो दिया गया है। अगर दोस्तों RCF की बात करें तो दोस्तों इसका वेट दोस्तों आपको 45 किलो देखने को मिल जाता है, जो कि JBL के मुताबिक RCF थोड़े ज़्यादा वज़न में ये हमारा टॉप आता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो एम्पलीफायर भी जो अटैच की गई है इसीलिए दोस्तों यहाँ पे वज़न इसका ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे डिटेल्स मैंने आपको बता दी हैं। अब बात कर लेते हैं कि दोस्तों आपके लिए कौन सा बेस्ट रहने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों ही बेस्ट हैं, ज़्यादा कुछ अंतर नहीं देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों अगर आप जब ख़रीदने जाएंगे तो दोस्तों आप लोग दोनों टोपों को मतलब RCF के जो है उसको भी बचा के चेक कीजिएगा और JBL का जो है उसको भी आप लोग बजा के देखिएगा, तभी आप लोग लेना, जो आपको अच्छा लगे वही आप लोग लेना। बाकी मैंने यहाँ पे आपको डिटेल्स कुछ बता दी, स्पेसिफिकेशंस बता दी हैं। अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई है तो दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।